नमस्कार दोस्तों, good morning, welcome to the channel Banking Bandhu. आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अगर आपने Fixed Deposit यानी FD खुलवानी है तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या मिलेंगे। सारे रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके साथ डिस्कस करेंगे। Senior Citizen को क्या फायदे मिल रहे हैं वो भी डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आपसे मिस ना हो। हम अपने चैनल पर रोज ही ऐसी वीडियोस कवर करते हैं जो आपको आर्थिक फायदा देंगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करेंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के Fixed Deposit के रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देखने हैं तो आपने जाना है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है S B I dot co dot in. ये S B I dot co dot in आपके सामने खुली हुई है, ये होम पेज है। जब आप इस होम पेज पे जाएंगे आपने सबसे नीचे जाना है। नीचे जाके यहां देखिए, ये नीचे जब आप जाएंगे तो आपको मिलेगा इंटरेस्ट रेट। ये देखिए, ये इंटरेस्ट रेट हमने खोले। जैसे ही आप इंटरेस्ट रेट खोलेंगे तो ये बहुत सारे लिंक्स आपके सामने ये खुल के आएंगे। ये हमको यहाँ पे नीचे ले आएगा इंटरेस्ट रेट्स। यहाँ देखिए इधर सबसे लेफ्ट हैंड साइड पे इंटरेस्ट रेट्स पे हम गए। जैसे ही हम इंटरेस्ट रेट्स पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा saving bank deposit, domestic term deposits. तो जो FD होती है उसे बैंक की लैंग्वेज में हम कहते हैं डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट। आपने डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट पे जाना है, आपके सामने लिंक खुल के आया। पहला है domestic term deposit below 2 crore. Bank में एक लिमिट होती है कि 2 करोड़ तक की जो एफडीज हैं उन पे अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं और 2 करोड़ से ऊपर वाली पे अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं। तो यहाँ हम जनरल बात करेंगे, यानी 2 करोड़ तक वाली जो एफडीज हैं उनकी बात करेंगे, क्योंकि हम इंडिया में रहते हैं। इंडिया में जो नॉर्मल पब्लिक है वो इतनी अमीर नहीं है कि 2 करोड़ से ऊपर की भी एफडियां कराए। तो 2 करोड़ की यहाँ पे मिडिल क्लास लोगों के लिए बात करेंगे हम। पहले लिंक पे जाते हैं। यहाँ देखिए, हमेशा आपने याद रखना है कि कोई भी Fixed Deposit होता है वो मिनिमम 7 डेज के लिए खुलता है। तो 7 से 45 दिन के लिए अगर आप अपनी FD खोलते हैं तो 2.9% रेट ऑफ इंटरेस्ट है। Senior citizens के लिए 3.4 का है। 46 डेज से 179 डेज, 46 डेज से 179 यानी 6 महीने तक की अगर आप FD करते हैं तो 3.9% और Senior Citizen के लिए 4.4। 6 महीने से ऊपर अगर जाते हैं तो 4.4 और 4.9 Senior Citizen के लिए।
एक साल से एक दिन भी अगर आपका कम है, 211 दिन से एक साल से एक भी दिन अगर कम है, तब भी आपको 4.4 रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, Senior Citizen को 4.9 मिलेगा। एक साल से दो साल, एक साल से दो साल की अगर आप FD करते हैं तो पांच परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलेगा, Senior Citizen के लिए 5.5। Senior Citizen को आधे परसेंट का फायदा मिल रहा है। दो साल से तीन साल, दो साल से तीन साल 5.10 और Senior Citizen के लिए 5.60। तीन साल से पांच साल, हमेशा यह कहा जाता है कि अगर आपको बेस्ट रेट्स चाहिए Fixed Deposit में तो कम से कम पांच साल की आप जरूर करवाएं। तो तीन साल से पांच साल के लिए 5.3% और Senior Citizen के लिए 5.8। पांच से दस साल जब आप जाएंगे, फाइव इयर्स टू टेन इयर्स, तो 5.4%, Senior Citizen के लिए 6.2%। तो अगर आपको ये बात पता हो कि आपको काफी टाइम तक पैसे की जरूरत नहीं है तो आप ज्यादा से ज्यादा समय के लिए अपने Fixed Deposit कराएं, क्योंकि जितने ज्यादा टाइम के लिए आप अपनी FD कराएंगे उतना ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक आपको ऑफर करेगी। Senior Citizens के लिए 0.5% रेट आपको ज्यादा मिलेगा। अगर आप स्टेट बैंक के एक्स स्टाफ यानी, अ, पेंशनर जो है वो आप स्टेट बैंक के हैं तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट 1% ज्यादा मिलेगा नॉर्मल रेट ऑफ इंटरेस्ट से। अगर आपको और भी कोई दिक्कत है, कोई क्वेरी है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपका जवाब जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को बाकी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में डालिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।